जय माँ बगलामुखी, जय श्री महाकाल। Sharad purnima 2023 kab hai? Sharad purnima जाने पूजा का मुहूर्त और महत्व। आश्विन माह की पूर्णिमा को Sharad purnima कहते हैं। इस दिन चंद्रमा अपनी संपूर्ण 16 कलाओं से परिपूर्ण होता है। इस दिन का जो चंद्रमा होता है वह बड़ा रमणीय और शोभनीय लगता है। इसे कोजागिरी पूर्णिमा, रास पूर्णिमा और पूर्णिम पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है, ऐसा भी कहते हैं। Ashwin purnima को वर्ष भर की पूर्णिमा में श्रेष्ठ माना जाता है। बड़ा महत्व इस पूर्णिमा का हमारे धार्मिक शास्त्रों में बताया गया है। मान्यता है कि इस दिन धन की जो देवी होती है माता लक्ष्मी, वह इस भूमंडल पर भ्रमण करने के लिए निकलती है और जिनके घर में साफ सफाई एवं स्वच्छता का विशेष ध्यान होता है और जिन लोगों के दरवाजे खुले रहते हैं वहाँ उसी घर में माता लक्ष्मी प्रवेश करती है। क्षेत्र परंपरा के अनुसार गांव में बहुत सारे लोग इस दिन अपने घर के दरवाजे बंद नहीं करते और इससे पूर्व साफ सफाई का विशेष ध्यान अपने घर में देते हैं। इस पूर्णिमा के चंद्रमा की रोशनी के साथ साथ अमृत वर्षा भी होती है, इसलिए मान्यता है कि इस दिन चंद्रमा के प्रकाश में खीर बनाकर रखी जाती है और इस खीर को पूरी रात चंद्रमा की रोशनी में रखते हैं और फिर इस खीर का सभी जो घर के लोग होते हैं वह सेवन करते हैं। मान्यता है कि इस खीर का सेवन करने से शरीर में ऊर्जा का वास होता है। जैसे चंद्रमा अपनी संपूर्ण षोडश कलाओं से इस दिन युक्त होता है तो वो जो उसका प्रभाव होता है उस खीर में आ जाता है और अमृत वर्षा भी इस दिन बताई गई है, तो अमृत तुल्य वह खीर हो जाती है। कहते हैं कि इसका पान करने से शरीर में रोग व्याधि आदि नहीं रहती, या फिर जो लोग जिनका स्वास्थ्य खराब रहता है उन लोगों को विशेष रूप से इस प्रयोग को अपने जीवन में करना चाहिए। आइए जानते हैं कब है Sharad purnima, पूजा मुहूर्त और महत्व क्या है। आश्विन मास पूर्णिमा 28 अक्टूबर शनिवार को सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर शुरू होगी और इस तिथि का समापन 29 october 2023 को रविवार की रात्रि एक बजकर तिरपन मिनट पर होगा। इसलिए Sharad purnima 28 october 2023 को मनाई जाएगी। पूर्णिमा के दिन जो चंद्रोदय का समय है वह पाँच बजकर बीस मिनट पर होगा। 28 अक्टूबर को लक्ष्मी जी की पूजा के तीन मुहूर्त हैं।
प्रथम जो मुहूर्त है लक्ष्मी जी की पूजा के लिए वह रात्रि आठ बजकर बावन मिनट से लेकर दस बजकर उनतीस मिनट तक रहने वाला है। यह मुहूर्त शुभ और उत्तम है। और सेकंड नंबर पर माता लक्ष्मी की पूजा के लिए दस बजकर उनतीस मिनट से प्रारंभ होगा और रात्रि बारह बजकर पाँच मिनट तक अमृत और सर्वोत्तम का ये चौघड़ियों का मुहूर्त है। और थर्ड नंबर पर बारह बजकर पाँच मिनट से प्रारंभ होगा और रात्रि एक बजकर इकतालीस मिनट तक सामान्य मुहूर्त ये पूजा का रहेगा। इन तीन मुहूर्त में आप पूजा कर सकते हैं। यदि आप प्रथम जो मैंने मुहूर्त बताए उन दोनों में पूजा करते हैं तो माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनेगी। भक्तों, Sharad purnima का महत्व क्या है? क्यों इस पूर्णिमा को इतना खास और कल्याणकारी माना जाता है? क्या धार्मिक मान्यता इसके पीछे जुड़ी हुई है? मान्यता है कि Sharad purnima की रात चंद्रमा सोलह कलाओं से युक्त होता है। चंद्रमा के अंदर सोलह कलाएं होती हैं और इस दिन चंद्रमा अपनी संपूर्ण कलाओं से युक्त होता है, जिसके कारण आकाश से अमृत वर्षा होती है। इस दिन खीर बनाकर उसे खुले आसमान के नीचे रखा जाता है। मान्यता है कि इसमें अमृत की जो किरणें होती है वह पड़ती है और ये खीर अमृत तुल्य हो जाती है, ताकि चंद्रमा की किरणों के साथ अमृत गुण खीर में आ जाए। और ये खीर सेहत के मुताबिक बहुत अच्छी होती है, ऐसा हमारे बड़े बुजुर्ग और हमारे धार्मिक शास्त्रों में बताया गया है। पूर्णिमा की रात देवी लक्ष्मी एवं चंद्रमा की पूजा से घर में सुख समृद्धि का वास होता है, सभी भौतिक सुखों की घर में और जीवन में वृद्धि होती है। धन की देवी लक्ष्मी का वास घर में निरंतर बना रहता है। भगवान श्री कृष्ण ने Sharad purnima के दिन महारास रचाया था, इसलिए इस पूर्णिमा को रास पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है और रास पूर्णिमा भी इसको कहते हैं। भक्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय माँ बगलामुखी, जय श्री महाकाल।